खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
मुश्किल की इस घड़ी में जिन गरीबों के पास खाना नहीं है, उनके लिए ये लोग किसी मसीहा से कम नहीं। पश्चिमी दिल्ली के दुर्गा पार्क में Helpage India और Sky Mark Foundation Trust की तरफ से गरीब लोगों में हफ्ते भर का राशन बांटा गया। वितरण के दौरान वार्ड नंबर 30 S की निगम पार्षद रेखा चौहान और बुद्धिजीवी प्रकोष्ठ के सह प्रभारी विनय चौहान ने भी अपनी मौजूदगी दर्ज की। रेखा विनय चौहान ने Helpage India और Sky Mark Foundation के साथ मिलकर लोगों में राशन का वितरण किया। बता दें, इन दोनों एनजीओ ने पहले ही घर घर जाकर उन लाभार्थियों के नाम की लिस्ट बना ली थी जिनके बीच ये राशन बांटा जाना था। एनजीओ के वॉलंटियर्स ने राशन के लगभग 500 पैकेट्स तैयार किए थे। 20 किलो के इस पैकेट में दाल, चावल, चीनी, तेल, नमक और मसालों के साथ खाने की वो सभी चीजें थी जिनकी जरूरत किचन में होती है।
दस किलो आटा है एक किलो नमक है एक किलो सरसों का तेल है चार तरह के मसाले हैं और इसमें बाकी जो और घर में यूज़ होता है जैसे सर्फ है साबुन है ये सभी सामान उसमें दिया गया है किट में।
हम्म हम्म और ये किसको मिल रहा है?
ये जो लाभार्थी जो बहुत ज़रूरतमंद हैं उनकी लिस्ट बनाई गई थी हमारे द्वारा। हमारी संस्था जो Sky Mark Foundation Trust है उसके माध्यम से दिया जा रहा है।
हम्म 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 हम्म।
जिसमें हमारी जिसमें हमारी हेल्प की है Helpage India ने देने में।
किस किस का? हम्म जी बोलिए बोलिए। अच्छा, और किस किस का सहयोग है इसमें?
इसमें बस Helpage India और Sky Mark Foundation Trust बस।
Helpage India और Sky Mark Foundation Trust के तमाम वॉलंटियर्स इसी तरह से ज़रूरतमंदों का ध्यान रखते हैं। उनकी कोशिश यही रहती है कि कोई भूखा न रहे। इस राशन वितरण के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का खासा ध्यान रखा गया। एनजीओ के तमाम वॉलंटियर्स सिपाही की तरह भीड़ को मैनेज करते हुए नजर आए। बावजूद इसके भीड़ इतनी बढ़ गई कि एनजीओ को राशन वितरण की प्रक्रिया रोकनी पड़ी। अब ये दोनों एनजीओ घर घर जाकर लोगों तक राशन पहुंचाएंगी। भूख से लड़ते हुए लोगों के बीच जब राशन पहुंचता है तो दिल से दुआएं ही निकलती है, क्योंकि एनजीओ के लोग किसी मसीहा से कम नहीं। इतना ही नहीं, Helpage India और Sky Mark Foundation Trust कपड़े और बाकी सामान भी जरूरतमंदों में बांटती है, जिसमें स्थानीय प्रशासन का पूरा सहयोग रहता है। पूरा देश आज संकट के दौर से गुजर रहा है। लाखों लोगों के पास कमाई का कोई साधन नहीं है। ऐसे में एनजीओ व समाजसेवियों के लिए परीक्षा की घड़ी है। तमाम एनजीओ अपनी जिम्मेदारियां बखूबी निभा रही हैं। देश में coronavirus के संक्रमितों का आंकड़ा चौदह हजार को पार कर चुका है और ये ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। पूरे देश में तीन मई तक का lockdown घोषित किया गया है। इस बीच सरकार हर गरीब तक खाना और राशन पहुंचाने का दावा तो कर रही है, लेकिन फिर भी हर किसी तक खाना नहीं पहुंच पा रहा है। ऐसे में Helpage India और Sky Mark Foundation Trust जैसी एनजीओ घर घर जाकर लोगों का पेट भर रही है, जो वाकई काबिल तारीफ है। India Time 24 news के लिए दिल्ली से परवीन की रिपोर्ट।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।